Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Recent Advances of DRT part second. जैसा कि आपको पता है रिसेंट एडवांसेस में अपना टॉपिक चल रहा था computer tomography CT scan. CT scan में हम मेनली जनरेशन्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे। दैट मीन्स इसके जो topics that for example principle, components, terminologies, इन सब के बारे में हमने डिस्कस कर लिया था। मेनली हम यहाँ पे जनरेशन दैट मीन जो सिटी की मशीन होती है उसमें किस तरीके से मॉडिफिकेशन किए गए उन जनरेशन्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे। और इसी प्रोसेस के दौरान हमने यहाँ पे पाँच जनरेशन्स के बारे में डिस्कस कर लिया था। दैट मीन्स स्टार्टिंग में कौन सी पाँच मशीन इन्वेंट की गई, मॉडिफाई की गई, उनके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया था। जैसा कि हमने बताया था आपको कि यहाँ पे आपके पास सात जनरेशन अवेलेबल होती हैं, ठीक है, अभी तक तो जिसमें से पाँच हमने पढ़ ली और दो हमारी रिमेनिंग है। अब अपन एक चीज़ यहाँ पे समझते हैं कि जो आपकी स्टार्टिंग की जो फोर्थ जनरेशन थी, स्टार्टिंग की जो फोर्थ जनरेशन थी, मेन जो डिफरेंस आना था या फिर जो मेन मॉडिफिकेशन किया गया था, नए इन्वेंशन किए गए थे, वो सारे के सारे उन चार जनरेशन में ही किए गए थे। फॉर एग्जांपल उनके मोशन डिटेक्टर्स की संख्या बढ़ाना, डिटेक्टर्स का अरेंजमेंट जिसको आप डिटेक्टर एरे बोलते हो, ठीक, तो वो चीज़ें की गई थी, वो केवल चार जनरेशन में ही की गई थी। फिर चार जनरेशन के बाद में जो फिफ्थ जनरेशन हुई, जो आपकी सिक्स जनरेशन हुई और जो आपकी सेवन जनरेशन हुई, वो आपकी ये जो फोर्थ जनरेशन है या फिर थर्ड जनरेशन है, जो मोस्ट एडवांटेजियस जनरेशन थी, इन्हीं में से निकल के आती है। जैसा कि हमने फिफ्थ जनरेशन के बारे में पढ़ा था, तो फिफ्थ जनरेशन का क्या था कि फिफ्थ जनरेशन एक अलग से जनरेशन थी, दैट मीन्स वो एक स्पेशल फॉर कार्डियोलॉजी और फॉर पेडियाट्रिक पेशेंट्स, उनके लिए अलग से इन्वेंट की गई थी, एक अलग, दैट मीन्स जो आपकी फोर्थ जनरेशन थी, ठीक है, वो उस उससे थोड़ी हटके थी आपकी फिफ्थ जनरेशन, और वो किसके लिए की गई थी, पेडियाट्रिक पेशेंट जो होते हैं, ठीक है, या फिर जो कार्डियोलॉजी दैट मीन्स कार्डियक से रिलेटेड जो आपको इमेजिंग करनी थी, डायग्नोस्टिक करना था, उसके लिए की गई थी। अब अगर अपन बात करते हैं जो अपनी सिक्स्थ जनरेशन आती है, ठीक है, तो सिक्स्थ जनरेशन क्या है कि सिक्स्थ जनरेशन में इन्होंने थोड़ा सा एडवांसमेंट, जो आपकी फोर्थ जनरेशन थी, फिफ्थ जनरेशन तो एक अलग से जनरेशन थी, दैट मीन्स वो अलग थी। अपन बात करेंगे यहाँ पे फोर्थ जनरेशन की, तो फोर्थ जनरेशन में इन्होंने क्या कर दिया, कुछ एडवांसमेंट किया ठीक है, और आपके पास में सिक्स जनरेशन आ गई। और फिर आपकी क्या हुआ कि सिक्स जनरेशन के यहाँ पे डिसएडवांटेज आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि आपको फिफ्थ जनरेशन के देखने को नहीं मिले, ना ही आपको यहाँ पर सेवन्थ जनरेशन को देखने के मिले एडवांटेज, क्योंकि धीरे धीरे टाइम के अकॉर्डिंग इनमें मॉडिफिकेशन होते गए। ऐसा नहीं है कि अब मॉडिफिकेशन की ज़रूरत पड़ी है इनको। जैसा कि आपका जो फर्स्ट जनरेशन थी, जो सेकंड जनरेशन थी, वहाँ पे क्या था कि मॉडिफिकेशन की ज़रूरत थी वहाँ पे, इस वजह से उन्होंने मॉडिफिकेशन किए। और उन्होंने एक मॉडिफिकेशन नहीं किया, मशीन में बहुत सारे मॉडिफिकेशन किए, बहुत सारे चेंजेस किए थे वहाँ पे, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे यहाँ पे अपनी सिक्स्थ जनरेशन। सिक्स्थ जनरेशन का एक स्पेशल नाम है, वो स्पेशल नाम क्यों रखा गया उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, उसका क्या महत्व है, किस रीज़न से उसको रखा गया है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। और एक चीज़ और, अगर आप यहाँ पे एग्ज़ाम की बात करो तो एग्ज़ाम के अंदर जो क्वेश्चन आता है वहाँ पे जनरेशन्स के बारे में अगर वो पूछता है, अभी तक जैसे कि क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो आपकी जो सिक्स्थ जनरेशन है और जो सेवन्थ जनरेशन है वो दो मेन इंपॉर्टेंट जनरेशन है। तो इनमें क्या करता है कि वो ट्वेंटी नंबर का एक लॉन्ग क्वेश्चन डाल देता है। फॉर एग्जांपल जो सिक्स्थ जनरेशन पूछता है, या फिर दोनों जनरेशन एक साथ भी पूछ सकता है, या फिर सिक्स्थ अकेली भी पूछ सकता है, या फिर सेवन्थ अकेली जनरेशन भी पूछ सकता है। बट जो पहले जो आपने पांच जनरेशन पढ़ी है वहाँ पे वो सिंगल जनरेशन नहीं पूछेगा। अगर वो सिंगल जनरेशन पूछता है तो साथ में फिर आपका क्वेश्चन में और कुछ भी ऐड होगा। फॉर एग्जांपल वो सिटी का प्रिंसिपल पूछ सकता है, सिटी के कंपोनेंट्स पूछ सकता है, सिटी के अंदर जो नॉर्मल टर्मिनोलॉजीज है वो वो डाल सकता है, और उसके साथ में वो पूछ ले कि थर्ड जनरेशन बता दो, फोर्थ जनरेशन बता दो। अदरवाइज वो सारी जनरेशन एक ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन आता है जिसके अंदर वो सेवन जनरेशन, that means सारी जनरेशन के बारे में भी पूछ सकता है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ से अपने को पता चल रहा है कि अपना जो टॉपिक है दैट मीन्स सिक्स्थ जनरेशन और सेवन्थ जनरेशन, इनका टॉपिक अपना थोड़ा लेंदी होने वाला है, ठीक है। जितना कि आपका fifth generation, fourth generation, third generation और सेकंड जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन नहीं थे, जितना कि अभी सिक्स्थ जनरेशन और सेवन्थ जनरेशन का टॉपिक लेंदी होने वाला है। और ये इंपॉर्टेंट भी है, ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके सिक्स्थ और सेवन्थ जनरेशन के ही पुट आउट किए जाते हैं एग्जाम्स के अंदर। तब अपन बात करते हैं अपनी सिक्स्थ जनरेशन की। Helical computer tomography sixth generation, correction कर लेना, टोमोग्राफ नहीं है, टोमोग्राफी है, ठीक है। तो दैट मीन्स जो आपकी सिक्स जनरेशन है उसका स्पेशल नाम है हेलिकल कंप्यूटेड टोमोग्राफी। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे हेलिकल क्या होता है, ठीक है। हेलिकल फॉर एग्जांपल कोई भी आप हेलिकल स्ट्रक्चर क्या होती है, ठीक है। तो हेलिकल स्ट्रक्चर, डीएनए की स्ट्रक्चर देखिए, डीएनए के बारे में डिस्कस किया है। डीएनए की जो स्ट्रक्चर होती है वो आपकी कैसी होती है, हेलिकल होती है। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर दैट मीन्स हेलिकल क्यों वर्ड यूज में लिया गया है, बिकॉज जब यहाँ पे स्कैनिंग होगी तो आपको जो इमेजेस मिलेंगी, जो स्लाइसेस मिलेंगी वो हेलिकल फॉर्म में मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पे दूसरा दैट मीन्स कि जब आप इमेज बनाओगे या फिर इमेज लोगे, उस वक्त जो आपकी एक्सरे ट्यूब मूव करेगी उसके मूवमेंट किस तरीके से होंगे, यहाँ पे हेलिकल की तरह होंगे। वो अपन देखते हैं कि किस तरीके से होंगे, डायग्राम से अपने को हर चीज़ समझ में आएगी। Six generation CT scanners are used in the helical scanning. इनकी स्कैनिंग किस तरीके की होती है, हेलिकल होती है। जैसे मैं आपने जो डीएनए की स्ट्रक्चर देखी है, डीएनए की स्ट्रक्चर that means उसकी शेप कैसी होती है, हेलिकल शेप होती है, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी स्कैनिंग कैसे होती है, हेलिकल होती है। अभी कंफ्यूज मत हो, नेक्स्ट स्लाइड में अभी अपन जैसे डायग्राम देखेंगे सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। In this the x-ray tube rotate continuously. Imagination करना होता क्या है, the x-ray tube rotate continuously. X-ray tube क्या करती है, कंटिन्यूअसली रोटेट करती रहती है। डिटेक्टर्स यहाँ पे फिक्स रहते हैं, जैसे कि आपका फोर्थ जनरेशन में था। फोर्थ जनरेशन में डिटेक्टर चारों तरफ थे, डिटेक्टर फिक्स था और एक्सरे ट्यूब रोटेट करती है। यहाँ पे भी वैसा ही होगा, ठीक है। And the couch moves the patient through the plane of rotating beam. और जो आपका काउच है, ठीक है, जो पेशेंट का जो काउच है जिस पे पेशेंट लेटा हुआ है, वो काउच भी यहाँ पे क्या करता है, एक्सरे ट्यूब के साथ साथ में कंटिन्यूअसली मूव करता है। किसके according, plane of rotating beam, जो बीम रोटेट हो रही है उसके प्लेन के अकॉर्डिंग, ठीक है। Image can be reconstructed at any desired Z axis position along the patient. That means कि यहाँ पे जो आपके पेशेंट होता है उसकी जो जेड एक्सिस होती है उसके आप कोई भी एंगल पे, किसी भी एक्सिस पे, किसी भी पोजीशन में यहाँ पे इमेज रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हो। समझ में आया? मेन चीज़ यहाँ पे हेलिकल वर्ड क्या है, हेलिकल स्कैनिंग की जाती है। स्कैनिंग में होता है यहाँ पे क्या है कि जो आपकी फोर्थ जनरेशन है, फोर्थ जनरेशन में आपका क्या था, एक्सरे ट्यूब रोटेट करती थी, ठीक है, साथ में चारों तरफ डिटेक्टर का एरे था जो कि एकदम फिक्स था। एज it is ही यहाँ पे होता है आपका, यहाँ पे एक्सरे ट्यूब रोटेट करती रहती है, बट वहाँ पे क्या होता था कि फोर्थ जनरेशन में जब आप स्लाइसेस बनाते थे तो जो आपका काउच था वो थोड़ा सा मूव किया, एक राउंड लिया उसने एक्सरे ट्यूब ने, फिर वो स्टॉप होती थी, फिर वो ओरिजिनल पोजीशन पे आती थी, ऐसा सिस्टम होता था वहाँ पे, मतलब कंटिन्यूस रोटेट नहीं करती थी। यहाँ पे कंटिन्यूस रोटेट करेगी, जैसा कि आप यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हो कि आपकी एक्सरे ट्यूब है, एक सिटी के मशीन्स को यहाँ पे इन्होंने शो किया है। ये चीज़ समझने के लिए इसको अभी बनाना मत, ठीक है। पेशेंट का जो काउच है वो क्या करता है, यहाँ पे कंटिन्यूसली मूव करेगा अंदर की साइड में, ठीक है, और आपकी जो एक्सरे ट्यूब है वो भी मूव करेगी। तो जैसा कि आप यहाँ पे सर्किल्स देख रहे हैं हेलिकल शेप में, ठीक है, तो यहाँ पे हेलिकल टाइप में या फिर हेलिकल के शेप में स्कैनिंग हो रही है, इस वजह से इस स्कैनिंग को या फिर इस सिटी स्कैनर को हेलिकल सिटी कहा जाता है, ठीक है। इसका कंपैरिजन अगर हम फोर्थ जनरेशन से करें तो फोर्थ जनरेशन में क्या होता था अपना कि जो एक्सरे ट्यूब है वो रोटेट करती है, एक राउंड लेती है पूरा thirty sixty three sixty degree का। उसके बाद में क्या होता था कि नेक्स्ट स्लाइस के लिए अपने को पेशेंट के काउच को अंदर की तरफ मूव कराना पड़ता था। फिर उसके बाद में वो क्या करती थी, दोबारा से एक राउंड लेती थी। That means stop कर करके ये चीज़ें होती थी वहाँ पे, बट यहाँ पे स्टॉप नहीं होगी, यहाँ पे कैसे होगी, कंटिन्यूस स्कैनिंग होगी।
तो यहाँ पे आप ये चीज़ें समझ रहे हो डायग्राम के थ्रू कि किस तरीके से स्कैनिंग की जाती है। तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे आपकी जो फिफ्थ जनरेशन थी उसके बारे में मैंने आपको बताया कि फिफ्थ जनरेशन कार्डियक पेशेंट और पेडियाट्रिक पेशेंट के लिए अलग से इन्वेंट की गई थी, तो उसको हमने वहाँ से निकाल दिया है। अपन बात कर रहे हैं सीधा फोर्थ टू सिक्स्थ। अब क्या किया इन्होंने, फोर्थ जनरेशन में सीधा मॉडिफिकेशन किया और कौन सी जनरेशन आई आपके पास में, सिक्स्थ जनरेशन आई जिसका नाम था हेलिकल सिटी स्कैनर। और हेलिकल क्यों रखा गया है यहाँ पे, क्योंकि इसमें जो स्कैनिंग होती है वो हेलिकल की होती है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें अपन समझते हैं, जैसा कि जो आपकी 360 डिग्री फॉर एग्जांपल जो आपका फोर्थ जनरेशन था वहाँ पे क्या था कि कंटिन्यूअस रोटेट नहीं हो रही थी एक्सरे ट्यूब, ठीक है। तो कंटिन्यूअस रोटेट नहीं हो रही थी तो वहाँ पे अपन क्या करते थे कि जितने भी आपको सिग्नल्स कलेक्ट करने हैं डिटेक्टर से या फिर एक्सरे ट्यूब को आपको सप्लाई देनी है, ठीक है, तो वो चीज़ें अपन क्या कर सकते थे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट से वहाँ पे दैट्स नॉर्मल जो आपकी वायरिंग सप्लाई होती है उससे कर सकते थे। बट यहाँ पे ये चीज़ पॉसिबल नहीं होगी बिकॉज कंटिन्यूस क्या हो रहा है यहाँ पे 360 डिग्री के अंदर रोटेशन चल रहा है, ठीक है, स्टॉप नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स नए लगाए जाते हैं जिनको अपन बोलते हैं स्लिप रिंग्स और ब्रूशेस, ठीक है। वो ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो कि किसी भी मशीन में दैट मीन्स कंटिन्यू जब मशीन रोटेट करती रहती है तो वहाँ पे वो इलेक्ट्रिक सप्लाई या फिर कोई भी सिग्नल प्रोवाइड कर सकते हैं स्टेबल रह के, ठीक है, जिनके बेसिस पे आपका जो गैंट्री होगा वो क्या करेगा, यहाँ पे मूव करेगा। इनका स्लिप रिंग्स और ब्रूसेस का अगर आप एग्जाम्पल लेके चलो तो आपको जो जनरेटर होता है, ठीक है, एसी जनरेटर के बारे में फिजिक्स में अपन डिस्कस करते हैं, तो वहाँ पे दो स्लिप रिंग्स और दो ब्रूसेस लगे होते हैं एसी के जो आउटपुट होता है, एसी के आउटपुट को लेने के लिए। दैट मीन्स जो आपकी कोयल होती है वो वहाँ पे रोटेट करती रहती है। अगर वहाँ पे अपन स्लिप रिंग्स और ब्रूसेस नहीं लगाएंगे तो पूरी की पूरी इलेक्ट्रॉनिक सप्लाई उलझ जाएगी, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो सेम यहाँ पे है कि आपकी एक्सरे ट्यूब रोटेट कर रही है, यहाँ पे अगर अपन स्लिप रिंग्स और ब्रूसेस नहीं लगाएंगे तो इलेक्ट्रॉनिक सप्लाई कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो ये दो नए कंपोनेंट्स हो गए यहाँ पे, ठीक है, हेलिकल स्कैनिंग होगी। तो अब अपन बात करते हैं कि सिक्स्थ जनरेशन ऑल ओवर आई कैसे। Fourth generation CT plus slip ring technology plus helical motion, तीन चीज़ें यहाँ पे इन्होंने ऐड की है। फोर्थ जनरेशन सीटी थी उसमें इन्होंने क्या किया, स्लिप रिंग टेक्नोलॉजी लगा दी और साथ में हेलिकल मोशन कर दिया। तो इन सब चीज़ों को मिलाने के बाद में जो आपको मिला वो क्या मिला, सिक्स्थ जनरेशन सिटी स्कैनर मिला जिसका नाम है हेलिकल सीटी। अब होता क्या इसमें, ये देखो, it eliminates inertial limitation at the end of each slice and has greater rotational velocities with shorter scan time. जैसा कि आपकी फोर्थ जनरेशन में क्या होता था कि जैसे आपकी स्लाइस खत्म होती थी तो उस वक्त अपने को क्या करना पड़ता था, स्टार्टिंग पोजीशन में दोबारा से एक्सरे ट्यूब को लानी पड़ती थी, वहाँ पे काउच के मोशन को भी रोकना पड़ता था, तो वो चीज़ें अपन ने यहाँ पे क्या कर दी, एलिमिनेट कर दी, रिमूव कर दी, ठीक है। Has greater rotational velocities, obviously बात है कंटिन्यूस रोटेट करेगी तो यहाँ पे आपकी वेलोसिटी भी ज़्यादा होगी, और अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो आपका जो स्कैन टाइम है, ठीक है, सीटी का जो स्कैनिंग टाइम है वो भी यहाँ पे रिड्यूस होगा, शॉर्ट होगा, कम होगा, ठीक है। This facilitates the C two to rotate continuously without returning to its starting position. जो आपकी सीटी की जो मशीन है वहाँ पे जो वो रोटेट कर रही है, तो यहाँ पे क्या चीज़ें रोटेट कर रही है, आपकी एक्सरे ट्यूब ही रोटेट कर रही है। तो इससे आपको ये फैसिलिटी मिलती है कि एक्सरे ट्यूब को अब आप उसकी स्टार्टिंग पोजीशन पे आने की ज़रूरत नहीं है। जब आपका पूरा स्कैनिंग हो जाएगी उसके लास्ट में ही वो क्या होगा कि एक्सरे ट्यूब अपनी स्टार्टिंग पोजीशन में आएगी, ठीक है। बीच में हर स्लाइस के अंत में, ठीक है, आपको जो आपकी एक्सरे ट्यूब है उसको अपनी स्टार्टिंग पोजीशन पे नहीं आना पड़ेगा। ये इसका क्या हो गए थे, एडवांटेज हो गए थे। दैट मीन्स फोर्थ जनरेशन के बाद में ये मॉडिफिकेशन किए गए थे यहाँ पे, ठीक है। और जो मेन चीज़ यहाँ पे आती है वो आपकी है कि सिक्स जनरेशन किन किन चीज़ों से मिलके बनी है, तो वो चीज़ें हैं आपकी fourth generation C T plus slip ring technology. Slip ring technology में स्लिप रिंग्स और ब्रशेज आते हैं, दो चीज़ें आती हैं, plus helical motion. Helical motion किसके कारण हुआ, आपने दो चीज़ों का यहाँ पे मोशन कराया है, पेशेंट के काउच का और एक्सरे ट्यूब का। जब वो दोनों मोशन मिलते हैं तो हेलिकल मोशन आपको मिलता है। तो ये तीनों चीज़ मिलके सिक्स जनरेशन सिटी स्कैनर का इन्वेंशन करते हैं। अब अपन बात करते हैं उस डायग्राम की जो आपको पेपर में बनाना है और यहाँ पे आपके नोट्स में बनाना है, ठीक है। तो देख रहे हो यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई हैं आपको कि किस तरीके से आपका पेशेंट का काउच मूव करेगा, किस तरीके से हेलिकल मोशन होंगे। देख रहे हो आप डीएनए की जो आप स्ट्रक्चर बनाते हो सेम वैसी स्कैनिंग स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है चीज़ें क्या है, स्लाइस की थिकनेस है, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे दो चीज आप समझ सकते हो, दो चीज़ें और भी यहाँ पे कि फॉर एग्जांपल आपका जो पेशेंट का जो काउच है अगर उसको आपने फास्ट मूव कराया, ठीक है, अगर उसको आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, फास्ट मूव कराते हो तो स्लाइस की थिकनेस आपको अलग मिलेगी, स्लो मूव कराते हो तो स्लाइस की थिकनेस आपको अलग मिलेगी। एक्सरे ट्यूब आपके रोटेट होती है, फिक्सर जो यहाँ पे क्या होता है आपका डिटेक्टर्स होते हैं वो आपके फिक्स होते हैं, ठीक है। इस डायग्राम को नोट्स में बना लेना। Now we will further discuss about six generation, इसके बारे में आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। जैसा कि अभी अपन ने बताया यहाँ पे कि जो आपकी पेशेंट के काउच का जो मोशन है उसके ऊपर डिपेंड करता है स्लाइस की थिकनेस। तो इसी वजह से यहाँ पे एक और नई टर्मिनोलॉजी आती है, या फिर अपन बात करें एक टर्म आती है जिसको अपन बोलते हैं कोलिमेटर पिच, जो आपके डिसाइड करती है इमेज क्वालिटी के बारे में, कॉन्ट्रास्ट के बारे में, पेशेंट की डोज के बारे में, ठीक है। तो अपन बात करते हैं अभी यहाँ पे कि कोलिमेटर पिच क्या होती है और फिर उसके अकॉर्डिंग किस तरीके से स्लाइस की थिकनेस या फिर इमेज क्वालिटी ये सब चीज़ें एडजस्ट होती हैं।
Using a slip ring the tube energized and data are collected continuously. जैसा कि मैंने आपको बताया स्लिप रिंग, यहाँ पे एक्सरे ट्यूब और आपका जो कंट्रोल कंसोल है उनके बीच में जो कनेक्शन प्रोवाइड कराते हैं वहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट रोल होता है आपका स्लिप रिंग और ब्रूशेस का। तो using a slip ring, slip ring की सहायता से the tube energized and data are collected continuously. हम लगातार वहाँ पे क्या कर सकते हैं, ट्यूब को एनर्जाइज्ड कर सकते हैं, that means tube को सिग्नल दे भी सकते हैं और डिटेक्टर से हम डाटा कलेक्ट भी कर सकते हैं। स्लिप रिंग इज, अब होता है क्या स्लिप रिंग में, ये देखते हैं। Slip ring is a three layer circular contact with sliding brushes. Slip ring तीन लेयर की एक सर्कुलर कॉन्टैक्ट होता है जिसमें ब्रूशेज लगे होते हैं स्लाइडिंग, जो कि वहाँ पे स्लाइड करते रहते हैं, ठीक है। That allow the gantry to rotate continuously, जो कि आपकी गैंट्री को अलाउ करते हैं कि वो कंटिन्यूस रोटेट कर सके विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन के, विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशन के। अगर ये चीज़ें नहीं लगाएंगे अपन तो क्या होगा कि अगर इनके अलावा या फिर स्लिप रिंग्स और ब्रूसेस के बिना अगर हम नॉर्मल आपकी जो एक्सरे ट्यूब है उसको अगर आप कंटिन्यूसली रोटेट कराते रहोगे तो क्या होगा कि आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक सप्लाई है, ठीक है, जिससे आप वायरिंग वगैरह वो वहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी, उलझ जाएगी। आपकी जो फोर्थ जनरेशन में क्या था, इसी रीजन से स्लिप रिंग और ब्रूसेस ना होने की वजह से एक राउंड कंप्लीट करने के बाद में आपकी जो एक्सरे ट्यूब थी उसको वापस अपनी स्टार्टिंग पोजीशन पे आना पड़ता था, बट यहाँ पे ऐसा नहीं था, तो इसके लिए इन्होंने क्या लगा दिया, स्लिप रिंग और ब्रूसेस लगा दिए। Each ring make connectivity with the X-ray tube, the detector and the control console that supply electric power. कि जो हर एक जो रिंग होती है वो किस किस से कनेक्शन रखती है, एक्सरे ट्यूब से भी उसका कनेक्शन होता है, डिटेक्टर से भी उसका कनेक्शन होता है और कंट्रोल कंसोल से भी उसका कनेक्शन होता है और इलेक्ट्रिकल सप्लाई, ठीक है, जहाँ से आपके इलेक्ट्रिकल पावर आ रही है, मतलब हर एक चीज़ से उसका कनेक्शन होता है। Helical CT scanner acquire data while the table is moving. Helical CT का एक एडवांटेज है ये, that means कि जब आपकी टेबल मूव करती रहती है वो उस वक्त क्या करती है, डाटा कलेक्ट कर सकती है, डाटा एक्वायर कर सकती है। तो यहाँ पे अभी अपन ने बात की स्लिप रिंग और ब्रूसेस की कि वो किसके बने होते हैं और उनका क्या काम होता है, वो गैंट्री को किस तरीके से रोटेट करते हैं, किस तरीके से वो कंटिन्यूसली अलाउ करते हैं उसको, जो हर एक रिंग है वो किन किन चीज़ों से कनेक्टेड रहती है। और आपकी जो हेलिकल सिटी स्कैनिंग होती है वहाँ पे डाटा जब आप कलेक्ट करते हो that means अगर आपकी टेबल जो मूव कर रही है, काउच जो मूव कर रहा है, उससे उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। वो टेबल जब मूव करती रहेगी उसी वक्त वो क्या करती है, डाटा कलेक्ट करती है, ठीक है। Image can be reconstructed to any level with any thickness but equal to the collimator opening. इसका मतलब क्या हुआ कि इस that means six city के अंदर आपकी जो हेलिकल सिटी है इसमें अपन इमेज जब अपन रिकंस्ट्रक्ट करेंगे तो अपन अपनी इच्छा से वहाँ पे थिकनेस रख सकते हैं, ठीक है। बट जो कोलिमेटर की जो ओपनिंग होगी वहाँ पे वो भी एक फैक्टर होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो आपका कंप्यूटर का जो सॉफ्टवेयर है उसका काम है वो क्या करता है कि जो अनवांटेड आपकी इमेजेस हो रही है वो उनको रिमूव कर सकता है, ठीक है। आप उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे थिकनेस भी सेट कर सकते हो, स्लाइस की थिकनेस, जितने स्लाइस में थिकनेस आप चाहोगे उतने स्लाइस की थिकनेस आपको मिल जाएगी। बट ये डिपेंड करता है कोलिमेटर की ओपनिंग पे भी, ठीक है। अगर कोलिमेटर की जितनी ओपनिंग होगी, जितना पार्ट उसको मिला है बॉडी पार्ट को, वो उतना ही आपको डाटा कलेक्ट करके देगा, उससे ज़्यादा नहीं दे सकता, उसमें ऐड नहीं कर सकता, उसमें से रिमूव कर सकता है, ठीक है। Image reformatting is possible to display, यहाँ पे इमेज रिफॉर्मेटिंग का ऑप्शन भी आपको मिलता है। For example coronal plane, sagittal plane और एक्सियल प्लेन, जिसको आप ऑब्लिक व्यू भी बोलते हो, तीन प्लेन होते हैं यहाँ पे। आपको तीनों प्लेन के बारे में मैंने पहले भी बताया था, यहाँ पे क्या क्या होते हैं, किस तरीके से होते हैं, ठीक है। तो इन तीनों प्लेन में इमेज को रीफॉर्मेट करना, यहाँ पे ये चीज़ें भी आपको अवेलेबल होती हैं, ठीक है। The speed of couch motion, ठीक है, जैसा कि अभी अपन बात कर रहे थे कि स्पीड क्या करती है, थिकनेस को डिसाइड करती है, तो उसके बारे में अब अपन बात करते हैं। The speed of the couch motion is very important, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। Hence collimator pitch is defined, इसलिए यहाँ पे एक नई टर्म आती है जिसको अपन बोलते हैं कोलिमेटर पिच। अब कोलिमेटर पिच क्या होती है उसके बारे में भी बात करेंगे। In this CT scan the pitch influences, अब जो कोलिमेटर पिच की बात हो रही है उसको यहाँ पे ओनली इन्होंने पिच के नाम से बोला है। तो in this CT scan the pitch influences क्या क्या प्रभावित करती है, ठीक है, कोलिमेटर पिच से क्या क्या प्रभावित होता है, radiation dose, image quality, scan time and it is given by the relation. ये चीज़ें तो इनसे इन्फ्लुएंस होती है, और किस रिलेशन से आपको मतलब it means collimator pitch होता क्या है वो अभी अपन देखेंगे, उसका रिलेशन क्या है, ठीक है। Collimator pitch is equal to table movement per 360 degree rotation upon collimator width at isocenter. जो रिलेशन दिया गया है यहाँ पे कोलिमेटर पिच निकालने का, वो इन्होंने दिया है कि जो आपका टेबल जो काउच मूव कर रहा है, ठीक है, एक जो आपका 360 डिग्री का जो रोटेशन होगा upon collimator width at isocentre. Isocentre जो है उस पर कोलिमेटर की विड्थ क्या है, आइसोसेंटर अब क्या है यहाँ पे, आइसोसेंटर एक ऐसा पॉइंट है यहाँ पे जहाँ से that means centre point, ठीक है, यहाँ पे कई सारे प्लेन होंगे, प्लेन आपकी एक्सरे बीम का प्लेन होगा, डिटेक्टर्स के प्लेन होंगे, काउच के मोशन का प्लेन होगा, ठीक है, तीन प्लेन और भी बताए हैं अपन ने, कोरोनल, सजाइटल और एक्सियल। ये जितने भी सारे प्लेन है और जितनी भी सारी एक्सिस है वो जहाँ पे एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है वो पॉइंट कौन सा कहलाता है, आइसो सेंटर कहलाता है, ठीक है। तो आइसो सेंटर पे कितनी कोलिमेटर विड्थ है, जब आप इसको और जो आपका टेबल मूवमेंट कर रही है पर 360 डिग्री रोटेशन, इन दोनों चीज़ को जब आप डिवाइड करते हो तो जो आपकी वैल्यू मिलती है वो किसकी मिलती है, कोलिमेटर पिच की मिलती है। तो कोलिमेटर पिच को हम इस रिलेशन से तो डिफाइन करते हैं, और कोलिमेटर पिच पिच किन किन चीज़ों को इन्फ्लुएंस करती है, पेशेंट की डोज, इमेज क्वालिटी और स्कैनिंग के बारे में, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कि पिच की वैल्यू अगर कितनी होती है तो कौन सी स्कैनिंग होती है। If pitch is equal to one, अगर कोलिमेटर पिच की वैल्यू आपको कितनी मिलती है, वन मिलती है, then refers to normal scanning. तो अपन कौन सी स्कैनिंग बोलेंगे उसको, नॉर्मल स्कैनिंग, ठीक है। If pitch is equal to zero point seven five then अगर कोलिमेटर पिच की वैल्यू आपको कितनी मिलती है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो उस वक्त क्या होगा, रेफर्स टू ओवर स्कैनिंग। इसको अपन किसमें लेंगे, ओवर स्कैनिंग में, दैट मीन्स स्कैनिंग ज़्यादा की गई है, ठीक है। अब ज़्यादा स्कैनिंग हुई तो वहाँ पे क्या होगा, and the table motion is slow. और यहाँ पे क्या होता है, जब पिच आपकी कम होती है तब आपका टेबल मोशन क्या होता है, स्लो होता है। This gives increased image quality, image quality आपको अच्छी मिलेगी यहाँ पे with increased radiation dose, but यहाँ पे डोज भी ज़्यादा मिलेगी। ओवर सी बात, साफ साफ सी बात है, यहाँ पे ओवर स्कैनिंग हो रही है तो ओवर स्कैनिंग में रेडिएशन डोज तो ज़्यादा लगनी है ही। ऑब्वियसली बात है, अपने दो वर्ड आते हैं, over exposure, under exposure. Over exposure में रेडिएशन जो डोज ज़्यादा लगेगी, अंडर एक्सपोजर में कम लगेगी। अब अपन बात करते हैं पिच की वैल्यू अगर आपकी कितनी हो एक पॉइंट पाँच, तो उस वक्त क्या होगा, it is said to be under scanning, ठीक है। इसको अपन क्या बोलेंगे, अंडर स्कैनिंग बोलेंगे। अब अंडर स्कैनिंग मतलब स्कैनिंग कम हुई है वहाँ पे। टेबल मोशन इज फास्टर, इसका ऑपोजिट हो जाएगा अब यहाँ पे, ठीक है। Table motion is faster with less patient motion with decrease image quality. यहाँ पे इमेज क्वालिटी तो कम होती है बट जो टेबल का मोशन होता है वो फास्ट हो जाता है। अब जैसा कि यहाँ पे क्या होगा, अगर टेबल का मोशन फास्ट होगा तो यहाँ पे पेशेंट के मोशन कम हो जाएंगे, ठीक है। The advantage that the patient get lesser dose, यहाँ पे एडवांटेज ये है कि रेडिएशन कम लगेगी, ठीक है। पेशेंट का मोशन, दैट मीन्स यहाँ पे काउच का मोशन फास्ट हो गया है तो पेशेंट के जो मोशन के आर्टिफैक्ट आने के चांसेस थे वो यहाँ पे क्या मिले होंगे, कम होंगे। इमेज क्वालिटी यहाँ पे डिक्रीज हो गई है, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है कि अपना जो पिच वन में आती है वो नॉर्मल स्कैनिंग आती है, अगर पिच वन से कम हो जाती है तो फिर अपन जाते हैं ओवर स्कैनिंग में, वहाँ पे आपकी टेबल का मोशन फास्ट होता है, इमेज क्वालिटी बढ़ती है और रेडिएशन डोज बढ़ती है। अगर अपन बात करते हैं पिच की वैल्यू 1.5 अगर वन से ज़्यादा हो तो इसको अपन बोलते हैं अंडर स्कैनिंग। टेबल का मोशन यहाँ पे फास्ट होता है, पेशेंट का जो मोशन हो जाएगा वो यहाँ पे कम हो जाएगा, इमेज क्वालिटी डिक्रीज हो जाएगी और एडवांटेज क्या होगा कि पेशेंट को कम डोज लगेगी, ठीक है। The total scan time required to the image the patient must be shorter excluding time required to translate the patient table. That means कि ओवरऑल क्या होता है कि यहाँ पे जो टोटल स्कैन टाइम है वो बहुत कम हो जाता है, ठीक है। Excluding time required to translate the patient table, patient के जो टेबल है उसको ट्रांसलेट करने में जो टाइम हो रहा था वो भी इंक्लूड करके, ठीक है। In some instances the entire scan can be done with a single breath hold of the patient. That means कि हेलिकल सिटी में कई केसेस में, दैट मीन्स कई ऐसे डायग्नोसिस में तो अपन एक एक्सपोजर में दैट मीन्स एक सिंगल होल्ड, अगर पेशेंट को अपन बोले कि एक बार ब्रीथ होल्ड करे, इतने टाइम में अपन पूरी स्कैनिंग उसकी कर सकते हैं, इतनी फास्ट स्कैनिंग इसकी होती है। अब अपन बात करते हैं अपने एडवांटेजेस की, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है हेलिकल सीटी के यहाँ पे एडवांटेजेस एडवांटेजेस ही आपको देखने को मिलेंगे, डिसएडवांटेजेस के कोई खास है नहीं। Due to shorter scan time no motion artifact. Obvious सी बात आपको पता है कि इसका स्कैन टाइम बहुत कम है, तो अपन क्या करेंगे यहाँ पे कि जो मोशन आर्टिफैक्ट आने के चांसेस है वो बहुत कम होंगे या फिर होंगे ही नहीं। It avoid misregistration of slices and handle high patient throughput. जैसा कि आपके क्या था कि फोर्थ जनरेशन में स्लाइसेस कनेक्टेड नहीं थी, ठीक है, एक स्लाइस के बाद में दूसरी स्लाइस, दूसरी स्लाइस के बाद में तीसरी स्लाइस, वहाँ पे उनका misregistration that means arrange क्या हो सकता है, अरेंजमेंट कई बार गलत हो सकता है, बट यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे सारी स्लाइसेस क्या होंगी, कनेक्टेड होंगी। And handle high patient throughput. Patient throughput का मतलब क्या है कि पेशेंट में से ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालना, यहाँ पे अपन ज़्यादा से ज़्यादा डाटा एक्वायर कर सकते हैं या फिर करते हैं। तो ओवर एडवांटेज ही एडवांटेज आपको देखने को मिल रहे हैं। और देख लेते हैं अपन इसके दो एडवांटेज या फिर एक एडवांटेज और बचा है। जैसे कि आपको पता है कि इसका टाइम देन में स्कैनिंग टाइम बहुत शॉर्टर है, तो it is also helpful for paediatric patient, बच्चे होंगे उनके लिए भी हेल्पफुल है। Note, higher pitch is always recommended paediatric CT protocol, ठीक है। अगर जो आपकी पेडियाट्रिक के जो पेशेंट हैं उनके लिए अपन ज़्यादातर कौन सी पिच यहाँ पे प्रेफर करते हैं प्रोटोकॉल्स के अकॉर्डिंग, हायर पिच। अगर पिच ज़्यादा होगी तो आपको पता है स्कैनिंग तो अंडर स्कैनिंग होगी, बट वहाँ पे क्या है कि आपकी जो काउच का मोशन है वो फास्ट हो जाएगा। अगर काउच का मोशन फास्ट होगा तो मोशन आर्टिफैक्ट आने के चांसेस कम होंगे, ठीक है, और डोज भी कम लगेगी, ठीक है। तो बच्चों के जो प्रोटोकॉल है, पेडियाट्रिक सिटी प्रोटोकॉल है, उसके अकॉर्डिंग हाई पिच प्रेफर की जाती है, रिकमेंड की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी ये सिटी की generation that mean six generation complete होती है। सेवन्थ जनरेशन के बारे में अपन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, बिकॉज यहाँ पे अगर अपन सेवन्थ लेक्चर सेवन्थ जनरेशन के बारे में डिस्कस करते हैं तो अपना लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और जो कि पॉसिबल नहीं है। इसका एक लास्ट डायग्राम और देख लो, ठीक है। इस डायग्राम की सहायता से आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हेलिकल सीटी की प्रोसेस किस तरीके से होती है, ठीक है। Thank you.